Hi friends, welcome to my new video. अगर जहां आप इस वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दें। अगर जहां अपने फेसबुक के पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं और आप स्टार्ट कर रहे हैं कि मैं अपना फेसबुक को पेज को डिलीट करना चाहता हूं, लेकिन आपको पता नहीं, तो एक एक स्टेप बताऊंगा, सिर्फ आपको फॉलो करते चलना है और आपका पेज डिलीट हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो सबसे पहले आपको अपने फेसबुक पेज फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप ओपन कर लेते हैं तो जिस आईडी यानी जिस पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं उस पेज को आपको एक्टिव कर लेना, नहीं तो कोई दूसरा पेज डिलीट हो जाएगा। तो मान यहाँ पर जो है, यहाँ पर मैं इस पेज को डिलीट करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर टाइप करना होगा। जैसे ही यहाँ पर थ्री लाइन को आप टाइप करते हैं तो नीचे दिखेगा आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी, उस पर टाइप करना है और यहाँ पर दिखेगा आपका सेटिंग। तो यहाँ पर जैसे सेटिंग दिखेगा उस पर टाइप कर देना है और आ जाना है आपको सबसे नीचे। जैसे ही आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर दिखता है आपको यहाँ पर कंट्रोल, ठीक, एक्सेस एंड कंट्रोल का ऑप्शन दिखता है आपको, सिंपली सा उस ऑप्शन पर टाइप करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करते हैं तो आपसे यहाँ पर पूछता है कि अपने पेज को आप डीएक्टिवेट करना चाहते हो या फिर डिलीट करना चाहते हो। तो मुझे डिलीट करना है, मुझे अपने पेज को डीएक्टिवेट नहीं करना है, तो सिंपली इस पर मुझे टाइप कर देना चाहिए। तो अब यहाँ पर एक इनबिल्ट होता है कि आप अपने पेज को डीएक्टिवेट कर दो, लेकिन मुझे अपने पेज को डीएक्टिवेट नहीं करना है, मुझे सिर्फ अपने पेज को डिलीट करना है। तो डिलीट करने के लिए नीचे डिलीट पेज लिखा उस पर मुझे टाइप कर देना है। यहाँ पर ऑप्शन सेट हो गया कि मुझे अपने पेज को डिलीट करना है। अब यहाँ पर कंटिन्यू कर देते हैं। अब जैसे ही यहाँ पर कंटिन्यू कर देते हैं तो भाई यहाँ पर पूछ रहा है कि आप अपने पेज को क्यों डिलीट कर रहे हैं, क्या रीज़न है कि आप अपने पेज को डिलीट कर रहे हैं। तो सिंपली सा रीज़न आप कोई भी एक सेलेक्ट कर देना, लेकिन जैसे आप रीज़न सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है कि I spend too much time on Facebook, मैं फेसबुक पर ज़्यादा टाइम स्पेंड कर देता हूँ इसलिए मैं अपने पेज को डिलीट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली सा उस फर्स्ट वाले ऑप्शन पर टाइप करना है, सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कंटिन्यू, इस पर आपको टाइप कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू पर टाइप करते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जो आप अगर जहाँ अगर जहाँ आपके फ़ोन में या इस पेज के अंदर कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा है तो आप यहाँ से आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। अगर जहाँ आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो सिंपली आपसे किसी अदर डिवाइस में आप ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, लेकिन आपको आपके पेज में ऐसा कोई डेटा नहीं है इंपॉर्टेंट तो मैं डाउनलोड या इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र नहीं करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली सा मुझे कंटिन्यू कर देना चाहिए। कंटिन्यू जैसे करता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई दिखाई दे रहा होगा पासवर्ड। अब अपने फेसबुक के पासवर्ड को आप जैसे यहाँ पर इंटर करते हैं और यहाँ पर कंटिन्यू जैसे टाइप करते हैं आपका पेज ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाता है। और यहाँ पर अगर जहाँ आपका फेसबुक के पासवर्ड आप भूल गए हैं, नहीं याद है आपको, तो मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से जा करके आप वीडियो को देख लेना और पासवर्ड कैसे पता करते हैं पता करके आप यहाँ पर इंटर कर देना और सिंपली सा अपने पेज को आप डिलीट कर देना। और मिलते हैं एक नए वीडियो में।